Good morning dear student, आपके अपने YouTube channel prism institute में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आपको मालूम है कि कक्षा 12th का जो अपना चैप्टर डिफरेंशियल इक्वेशन अवकल समीकरण चल रहा था, उसके अभी तक छः वीडियो मैंने आपको उपलब्ध करवा दी है। आज उसी के आगे चलते हैं सातवां वीडियो। प्रश्नावली चल रही थी अपने नौ पॉइंट चार। नौ पॉइंट चार में अभी तक अपने कर चुके हैं प्रश्न संख्या दस तक। तो देखो, कल मैं आपको बता रहा था कि प्रश्न संख्या ग्यारह से लेकर चौदह तक जितने भी प्रश्न हैं उन सब में आपसे क्या पूछ रखा है, विशिष्ट हल पूछा हुआ है। तो विशिष्ट हल क्या होता है कि जब अपने जो स्वेच्छ अचर सी लिखते हैं, समाकलन करने के बाद जो स्वेच्छ अचर आपको सी मिलता है उसकी वैल्यू को निकाल के वापस वहाँ आप रख दोगे तो वो आपका विशिष्ट हल होगा। अब सी की वैल्यू आएगी कहाँ से, तो सी की वैल्यू प्राप्त करने के लिए आपको वो है कोई ना कोई कंडीशन ज़रूर देगा। जैसे मान लो x और y दोनों की वैल्यू आपको दे देगा, तो x और y जैसे आप उस इक्वेशन के अंदर रखोगे तो वहाँ से आपको क्या मिलेगा, c की वैल्यू मिल जाएगी। या ये कहेगा कि जैसे जो फलन आपने जो रेखा है जो भी है उसकी इक्वेशन आपने निकाली है वो एक गिवन पॉइंट से क्या है पास आउट होती है। तो जैसे पॉइंट अगर आपको दे रखा है तो पॉइंट में मतलब x और y की वैल्यू होगी, वो वैल्यू उठा के आप जैसे रखोगे आपके पास क्या मिल जाएगा, c मिल जाएगा। अब देखो जो प्रश्न संख्या ग्यारह बारह तेरह है, ग्यारह बारह है, वो क्या है, काफ़ी बड़ी है। तो मैं पहले एक छोटा प्रश्न लेके आपको समझाता हूँ किस प्रकार से विशिष्ट हल को निकाला जाता है। अब काफ़ी बड़ा किस वजह से, रीज़न उसका ये है कि उसमें दोनों प्रश्नों में क्या है, आंशिक भिन्नों में वियोजन करवा के उसके बाद पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा समाकलन की वैल्यू निकालनी होती है। तो ऐसा करके वो क्या है, प्रश्न थोड़ा थोड़े बड़े हैं। बाकी आपने समाकलन कर रखा है तो समाकलन अगर आपको आ रहा है तो आराम से वो कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो अपने पहले लेते हैं प्रश्न संख्या तेरह, थर्टीन जो प्रश्न नंबर है उसमें क्या दे रखा है, देखो ये कह रहा है कि cos d y upon d x equals to a, a belongs to R, y equals to one, यदि x equals to क्या है जीरो। तो देखो कंडीशन भी इसने दे रखी है, कंडीशन जरूर देगा, प्रश्न में विशिष्ट हल पूछेगा, कंडीशन आपको जरूर देगा। लिखा हुआ cos d y upon d x equals to a, फिर ए के बारे में बताया कि ए बिलोंग्स टू आर, ठीक है, और दे रखा है कि y equals to one यदि if x equals to zero, x आपका क्या है जीरो, यही दे रखा है।
हम्म एक्स इक्वल्स टू क्या है, जीरो है। इस कंडीशन के लिए देखो ये कंडीशन दे रखी है, ये अपने को सी की वैल्यू बताएगा, मतलब सी की वैल्यू क्या आने वाली है। तो <clears throat> काम क्या करते हैं, <clears throat> पहला उद्देश्य होता है कि dy upon D x को सेपरेट करें, एकदम क्या है अलग से दिखाएं। तो अलग से आप कैसे दिखाओगे, कॉस को हटाओ, तो कॉस को जैसे हटाओगे dy upon d x equals to क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स ए। ये जो कॉस इनवर्स ए है ये आपका क्या बन गया है, कांस्टेंट बन गया। ये आपका क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अब करवाएं भाई चरों का पृथक्करण, तो लिखा जाएगा कि चरों का पृथक्करण करने पर, चरों का पृथक्करण करने पर वेरिएबल सेपरेशन मेथड लगाओगे तो dy तो आपका इधर है ही, कॉस इनवर्स ए आपका पड़ा है, dx को उठा के कहाँ ले जाएं, सामने ले जाएं। तो ये चर अलग अलग हो गए, y वाला अलग हो गया, x वाला मैटर अलग हो गया। संख्या जो कांस्टेंट होती है वो आप कहीं रखें कोई समस्या नहीं है, चाहे तो उस साइड रखें चाहे इधर, लगभग तो क्या उधर की ओर रखते हैं ताकि dy क्या है सिंगल रहे। अब ये करवाने के बाद क्या काम करवाते हैं कि दोनों पक्षों का समाकलन, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर टेकिंग इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो बोथ साइड यदि आप इंटीग्रेशन का साइन लगाओगे तो ये कॉस इनवर्स ए ये तो कांस्टेंट है, इसको तो मैं बाहर रख दूँ ना, तो इस पर तो लगाना है नहीं, ये तो रखा बाहर, dx को रखा समाकलन के अंदर। तो यहाँ कुछ नहीं है मतलब वन पढ़ा जाएगा, इधर भी कुछ नहीं, वन पढ़ेंगे। वन का y के रेस्पेक्ट क्या होगा, y, ये कॉस इनवर्स ए आपका पड़ा है और <clears throat> one का x हो गया, और अपनी ओर से क्या लगाया जाता है, स्विच अचर सी अपने को लगाना होता है। ये अपनी इक्वेशन आ गई, जो फलन था वो आ चुका है। अब यहाँ से c की वैल्यू निकालते हैं। c की वैल्यू के लिए आपको ये कंडीशन दे रखी है, ये यहाँ अप्लाई करें। ये कह रहा है कि y इक्वल्स टू ज़ीरो यदि x equals to sorry y equals to one यदि x equals to zero. तो देखो x और y की वैल्यू इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रखें भी, तो y की जगह आपको क्या रखना है, one, cos inverse a into multiply के अंदर कौन है, x है, तो x का क्या रखा जीरो प्लस में क्या लिया c, तो जीरो से मल्टीप्लाई होगा ये सारा क्या हो गया जीरो। तो बताएं भाई c की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। तो c जैसे वन आ गया, आप कहाँ रख दें, समीकरण नंबर एक में रख दीजिए। तो ये लिखते हैं समीकरण नंबर एक से, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो अपना जो सॉल्यूशन है विशिष्ट हल क्या आएगा, y equals to cos inverse a x और प्लस वन, ये आपका उत्तर आ गया। तो विशिष्ट हल में c की जगह है वो आपको क्या मिलेगा, संख्यात्मक मान मिल जाएगा। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर और आगे चलते हैं। तो ऐसे प्रश्न है भी पार्शियल फ्रैक्शन वालों में क्या है, समाकलन में थोड़ा टाइम लग जाता है, वो प्रश्न हो जाते हैं थोड़े काफ़ी बड़े।
हालांकि कठिन नहीं है, समय उनमें ज़्यादा लग जाता है। चलो एक और करवाता हूँ मैं आपको, ठीक है, एक और <clears throat> करवा देता हूँ। देखो तो इसके आगे अब ले लेते हैं अपने प्रश्न नंबर कौन सा है, फोर्टीन, चौदहवां प्रश्न और ले लिया जाए तो इसको तो मैं मिटा देता हूँ। ग्यारह बारह मैंने इसीलिए नहीं करवाया, सिर्फ समाकलन ही उनमें करवाना है, बाकी पैटर्न यही रहेगा। सी की वैल्यू निकालने के लिए आपको x और y जो कंडीशन आपको दे रखी है वो आपको अप्लाई करनी है। तो देखिए फोर्टीन में क्या दे रखा है कि d y upon d x equals to y tan x y equals to one यदि x इक्वल्स टू जीरो। तो प्रश्न संख्या जो चौदह है उसमें दे रखा है d y upon d x equals to x tan y, y equals to one, ये कब अप्लाई होगा, यदि आपका x क्या होगा, जीरो। तो ये तो दे रखी है देखो कंडीशन, एक बार और चेक कर लेते हैं कि d y upon d x equals to y tan x, उल्टा लिख दिया है मैंने, y इधर दे रखा है और टेन एक्स आपको दे रखा है यहाँ, ठीक है। ये आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। अब इसको सॉल्यूशन निकालना है। तो सबसे पहला काम क्या होता है, वेरिएबल सेपरेट आप करवाएं, चरों का पृथक्करण करोगे तो चरों का पृथक्करण वो आपको लाइन लिखनी पड़ेगी कि चरों का पृथक्करण करने पर, क्या करने पर, पृथक्करण करने पर, वेरिएबल सेपरेशन। तो वेरिएबल सेपरेशन आप करवाएं, डी वाई आपका इधर ही है, इधर जो वाई का मैटर है इधर लेके आओ, मल्टीप्लाई में कहाँ आएगा, डिवाइड के अंदर, सामने आपका टेन एक्स पड़ा ही है, ये जो डी एक्स है उधर चला जाएगा, मल्टीप्लाई के अंदर क्या आया डी एक्स। जब वेरिएबल सेपरेट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में फिर क्या काम करवाते हैं, दोनों साइड का इंटीग्रेशन आपको करवाना है, समाकलन आपको करना है। तो वही लिखते हैं कि दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों साइड का समाकलन करवाएं भी, d y upon y integration d tan x और डी एक्स। यहाँ से देखो वन अपॉन वाई का क्या होता है, log y, one upon y का क्या होगा, लॉग वाई, और जो टेन एक्स है उसका होगा नेगेटिव लॉग कॉस एक्स, क्या होगा, negative log cos x, negative log cos x, negative log cos x. अब देखो टेन एक्स का नेगेटिव क्यों आया, लॉग कॉस एक्स आपको क्यों मिल रहा है, तो लॉग कॉस एक्स मिलने का एक रीज़न है आपके पास, क्या है देखो मैं आपको समझा देता हूँ। अच्छा वो सी तो आप यहाँ लगा लीजिए, <clears throat> देखो यहाँ रफली टाइप में समझा देता हूँ। जैसे टेन एक्स है, क्या दे रखा है, टेन एक्स और डी एक्स, इसका इंटीग्रेशन आप करोगे तो देखो क्या मिलेगा। पहले आप इसको साइन कॉस में चेंज करवाएं, sine x upon cos x d x. अब लगभग इंटीग्रेशन के अंदर क्या काम होता है समाकलन में कि नीचे की जो राशि है बट्टे में वो नज़र नहीं आनी चाहिए, तो उसको कैसे हटाएं, उसको मान के हटाया जाए भी और तो क्या होगा, तो कॉस एक्स को आप क्या ले लो, टी ले लो, तो कॉस एक्स का जो समाकलन होगा सॉरी अवकलन होगा वो होता है कॉस एक्स का minus sine x d x equals to t का वन और क्या लिखा डी टी। तो ये जो नेगेटिव आ रहा है इसको उठा के आप यहाँ लाओ, तो कुल मिला के sine x d x equals to क्या है माइनस का डी टी। ये आने के बाद ये साइन एक्स और डी एक्स ये तो क्या बन गया माइनस का डी टी, बटे में आपने कॉस को क्या माना टी, वन अपॉन टी का क्या होता है लॉग टी, और प्लस का सी आप लिखते ही लॉग टी की जगह वापस से रखें, आप किसने लिया कॉस एक्स को लिया था, तो देखो ये आ गया, ये यहाँ से आता है माइनस में लॉग कॉस एक्स है वो आपका यहाँ से आता है। ये आपकी इक्वेशन आ गई। अब इसको इक्वेशन नंबर आप फर्स्ट लिखें। अब ये कंडीशन आप लगाएं भाई, y equals to one if x equals to zero. तो समीकरण नंबर एक में आप रखोगे तो क्या लिया भाई लॉग y की जगह one equals to negative log cos x की जगह क्या रखा ज़ीरो और प्लस का सी। अब आप बताएं कि सी की वैल्यू क्या आने वाली है भाई, सी आपका क्या रहेगा ज़ीरो आएगा, स्वाभाविक सी बात है। ज़ीरो क्यों आएगा कि लॉग वन आपका क्या होता है ज़ीरो और कॉस ज़ीरो क्या होता है वन, तो फिर से ये भी आपका क्या आया लॉग वन आया, तो ये भी क्या होगा ज़ीरो। तो zero equals to minus zero plus c, तो सी इक्वल्स टू क्या आया ज़ीरो, सी आपको क्या मिला ज़ीरो। तो जैसे सी आपका ज़ीरो आया तो आप समीकरण नंबर एक में रख दीजिए, तो लिखेंगे equation number <clears throat> from equation first, समीकरण नंबर एक से ये आया आपका लॉग वाई माइनस में लॉग कॉस एक्स और प्लस में क्या लिखा ज़ीरो। तो ज़ीरो को लिखने की वैसे आवश्यकता नहीं, एक लाइन के अंदर आप दर्शाएं फिर आप उसे हटा दें। अब देखो लॉग को हटाने के लिए नेगेटिव हटना चाहिए, तो नेगेटिव जाएगा उधर, नेगेटिव उधर जाएगा तो इसका मतलब क्या होगा कि लॉग वन अपॉन क्या बन जाएगा कॉस एक्स, इधर आपका क्या आएगा लॉग वाई। अब कुल मिला के इधर तो क्या रहेगा log y, log one upon cos को क्या लिख सकते हैं सेक एक्स, लॉग से लॉग हटा दें, वाई इक्वल्स टू क्या आ गया आपका सेक एक्स। ये आपका आंसर आ चुका है, ये आपका आंसर आ गया, सॉल्यूशन आपको मिल गए है ना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो <clears throat> इस प्रश्न का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। हालांकि एग्जाम में आपसे जो पूछेगा वो छोटे प्रश्न पूछेगा, न कि समाकलन के बड़े बड़े प्रश्न आपको नहीं देगा वो। करके ज़रूर देखें सभी प्रश्नों को। तो जैसे और आगे चलते हैं, पंद्रहवां प्रश्न क्या कहता है वो करें, वो भी ठीक है, वो भी आपके समाकलन की एक समस्या है, उसको भी हल करवाया जाए। तो इसको मैं मिटा देता हूँ, आगे नेक्स्ट प्रश्न को लिया जाए, उसके अंदर क्या बताया जा रहा है।
तो आंशिक भिन्न वाला आप कर लेना, यदि नहीं हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपको फिर करवा दूंगा। हम्म तो अब ले लिया जाए अपने प्रश्न नंबर क्या है, फिफ्टीन, पंद्रह। पंद्रहवें प्रश्न में देखो एक कंडीशन दे रखी है, ये कह रहा है कि बिंदु जीरो जीरो से गुजरने वाले एक ऐसे वक्र का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका अवकल समीकरण y dash equals to e की पावर x sin x है। देखो फिफ्टीन नंबर प्रश्न है, y dash equals to e की पावर x और sin x, ये डिफरेंशियल इक्वेशन आपको दे रखी है, अवकल समीकरण दे रखे। साथ में ये कह रहा है कि उसका समीकरण ज्ञात कीजिए जो जीरो जीरो से क्या है गुजरता, मतलब पॉइंट की वैल्यू दे दी। इस बार x और y अलग अलग नहीं दे के आपको पॉइंट के फॉर्म में दे दिया, तो मतलब x आपका क्या पड़ा जाएगा जीरो, y भी आपका क्या पड़ा जाएगा जीरो। ये क्यों दिया है, ये दे रखा है c की वैल्यू निकालने के लिए, ताकि अपने को जो c दे रखा है, जो स्वच्छ अचर आपको मिलेगा उसकी वैल्यू कहाँ से आएगी, तो ये कंडीशन लगाने के बाद आपको वैल्यू मिलेगी। तो देखो इसका भी करवाया जाए, तो पहले y dash को आप लिख लो। Y dash क्या होता है, dy upon d x, e की पावर x और क्या लिखा sin x। अब करवाएं वेरिएबल सेपरेशन, तो क्या लगाएं भाई, चरों का पृथक्करण, चरों का पृथक्करण करने पर वेरिएबल सेपरेशन आप करवाओगे तो dy तो सिंगल ही आ रहा है कि e की पावर x sin x और dx, ये उधर ले गए dx को, ठीक है, वेरिएबल सेपरेट हो गए। वेरिएबल सेपरेट होने के बाद में क्या काम करना है कि दोनों पक्षों का समाकलन, किसका, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर टेकिंग इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो इधर भी समाकलन का चिन्ह लगाएं और इधर भी समाकलन का चिन्ह लगा दिया जाए। अब देखो यहाँ एक दिक्कत ये आएगी कि ये ऐसा फंक्शन आ गया u into we के अंदर जो कभी क्या है खत्म नहीं होता है, क्या नहीं होता है, खत्म नहीं होता है। तो इसको अलग से हल करवा के फिर उसकी वैल्यू यहाँ रखते हैं। तो मैं काम करता हूँ, इसको आई अलग से लिख लेता हूँ। देखो dy का तो क्या हो गया, यहाँ वन दे रखा है, वन का तो सीधा हो गया y, और ये अलग से हल करवाएं इसके लिए आप इसे क्या लिख लो, I one ले लो, ये लो I one लिया, ठीक है। समीकरण नंबर आप एक लगा दें यहीं से। अब आपने माना है I one आपने किसे लिया है, e की power x sine x d x को क्या लिया आपने, I one लिया है। अब इसको करवाएं भाई, आईलेट के द्वारा करवाएं, फर्स्ट और सेकंड फलन आप लोगे तो आई इंटीग्रेशन सॉरी ये inverse trigonometric function I L A T E exponential आएगा सेकंड, और आपका वो रह जाएगा कौन सा, फर्स्ट फलन हो जाएगा ट्रिग्नोमेट्रिक। किसके द्वारा हल करवाया जाता है, आईलेट के द्वारा, I L A T E.
आई का मतलब क्या होता है? इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन, एल का मतलब लॉगरिथम, लॉग वाले, एल्जेब्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन। तो ये तो रहेगा सेकंड, पहले कौन आ रहा है? टी आ रहा है। तो फ़र्स्ट फ़ंक्शन होगा आपका ये, सेकंड फ़ंक्शन हो जाएगा ये वाला। अब क्या काम करवाया जाएगा? फ़र्स्ट को रखा जाता है बाहर, सेकंड का समाकलन, फिर नेगेटिव ये चिन्ह, और जो फ़र्स्ट को बाहर रखा था उसका क्या करवा दिया जाए? अवकलन करवा दिया जाए, ये अवकलन हो गया। ये होने के बाद अब क्या काम होता है, जो सेकंड वाला है उसका इंटीग्रेशन और जो मैटर मिलेगा उस पूरे का एक बार फिर से समाकलन करवाया जाए। तो यहाँ से वापस लिखें, देखो ये I one है आपका, ये क्या I one है, तो कुल मिला के I one equals to क्या मिला? साइन एक्स, ई की पावर एक्स का समाकलन फिर से क्या आएगा? ई की पावर एक्स ही मिलेगा, फिर ये नेगेटिव, ये समाकलन का चिन्ह कॉस एक्स का होगा नेगेटिव साइन एक्स, तो नेगेटिव और नेगेटिव मैं इसे दे देता हूँ, क्या हो गया? पॉजिटिव। ये आपका क्या आ गया? साइन एक्स, क्या बना? साइन एक्स। कॉस एक्स का क्या आ गया? Sine x. ओहो, कॉस एक्स लिख दिया पहले मैंने, एक मिनट रुके भाई, यहाँ ये साइन एक्स आएगा एक बार, तो अवकलन हुआ नहीं है, आपने पहले ही करवा दिया भाई। ये लो, ये नेगेटिव बार वाला लिखा, साइन एक्स का अवकलन क्या आएगा? कॉस एक्स आएगा, क्या आएगा? कॉस एक्स। ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स ही होगा, और क्या आ जाएगा? डी एक्स आ जाएगा। ठीक है, फिर से वही दिक्कत, अभी ये खत्म हुआ नहीं है, तो आप एक काम करें, इसको अलग से करवाएं क्या? चलो इसी के अंदर कर लेते, देख लेंगे जो भी मैटर बनेगा। इनमें फिर you into we लगाओ, तो you into we आप जैसे लगाओगे फिर वही ट्रिग्नोमेट्रिक आ रहा, तो ये फर्स्ट हो गया और ये आपका क्या आएगा? सेकंड आएगा। तो I one equals to क्या आया? देखो साइन एक्स ई की पावर एक्स नेगेटिव आ रहा है, तो एक ब्रैकेट ज़रूर लगा लें। फर्स्ट को कहाँ रखा जाएगा? बाहर, सेकंड वाले का समाकलन, फिर माइनस में समाकलन का चिन्ह, फर्स्ट वाले का अवकलन और सेकंड वाले का समाकलन, और जो मैटर बनेगा उस पूरे का समाकलन। एक dx आपको और लिखना है ना, थोड़ा मैं छोटा लिख रहा हूँ। I one equals to क्या आया देखो यहाँ से कि साइन एक्स ई की पावर एक्स, ये नेगेटिव, माइनस के अंदर मल्टीप्लाई भी मैं करते चलूँ। देखो ये आपका क्या है भाई? कॉस एक्स, ई की पावर एक्स का क्या होगा? ई की पावर एक्स, नेगेटिव और नेगेटिव क्या आ गया? पॉजिटिव। अब ये समाकलन का चिन्ह, कॉस एक्स का आप करोगे तो नेगेटिव साइन एक्स, फिर से ये नेगेटिव बन जाएगा, ये आएगा साइन एक्स, ई की पावर एक्स का आप करोगे तो क्या आएगा? ई की पावर एक्स और ये डी एक्स लास्ट में। ये खत्म नहीं हो रहा, ये खत्म नहीं हो रहा तो इसकी वैल्यू रखी जाए, तो मैं इसको ले लेता हूँ इक्वेशन नंबर क्या? टू। ये देखो ये सेम पार्ट वापस से आपको मिल गया, तो यहाँ से इक्वेशन नंबर टू से क्या लिख सकते हैं उसको? I one. ऐसे वो खत्म होगा नहीं, लिखना ही पड़ेगा। I one equals to क्या आया? साइन एक्स ई की power x minus cos x e की पावर एक्स नेगेटिव, क्या लिखा? I one. कहाँ से लिखा? समीकरण नंबर दो से।
अब ये जो I one है वो उठा के आप यहाँ ले आए, तो I one plus I one sine x e की power x negative x cos x negative cos x e की power x. I one I one क्या हो गया, टू I one, ये आ गया आपका साइन एक्स, ई की पावर एक्स कॉमन ले लिया जाएगा, ई की पावर एक्स कॉमन ले लेते हैं, बार बार क्यों लिखे, sine x minus cos x. तो यहाँ से I one क्या आएगा, ई की पावर एक्स अपॉन टू, ये आ जाएगा आपका साइन एक्स माइनस में कॉस एक्स। ये आ गया आपकी equation number three. Equation number three से I one की वैल्यू आप कहाँ रख दें, इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर रख दोगे तो आपको वो फंक्शन मिल जाएगा जो आपको चाहिए। तो y इक्वल्स टू क्या लिख देते हैं, समीकरण नंबर एक में मान रखने पर, put value in equation number first. तो y इक्वल्स टू आपका क्या हो जाएगा, I one मतलब e की पावर x अपॉन टू, ये आ गया आपका sine x minus cos x, और प्लस का c देखो आपको यहाँ लगाना पड़ेगा, चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, इसी के अंदर लिख लेते हैं, लास्ट में आपका c रहेगा, ठीक है। तो c आने के बाद अब आप ये वैल्यू रखो किसके, x और y की, तो इसको इक्वेशन नंबर फोर लगाएं, आपको ये लिखना पड़ेगा कि समीकरण नंबर चार किस से बिंदु जीरो कॉमा जीरो से गुजरता है, ये गुजरता देखो गुजारो, y भी आपका जीरो, x की जगह आपको रखना जीरो, e की पावर जीरो अपॉइंट टू, फिर लिखा sine zero minus cos zero plus c. तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या वैल्यू आएगी, इधर तो रह गया आपका जीरो, वन बाई टू, ई की पावर जीरो मतलब क्या हो गया, वन हो गया, साइन जीरो आपका क्या होगा जीरो माइनस वन और प्लस में सी। तो कुल मिला के यहाँ से क्या आएगा, माइनस का वन बाई टू आएगा, वो इधर आएगा, तो सी की वैल्यू देखो जगह नहीं है ना, जगह का अभाव है भाई, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ छोटा सा, लास्ट है, दो लाइन और है। यहाँ से सी की वैल्यू आपको मिल गई क्या, पॉजिटिव वन बाई टू, ये आपको क्या मिला भाई, सी मिला। ये सी मिलते ही सी की वैल्यू को कहाँ रख दें आप, इसी इक्वेशन नंबर फोर में रख दो, तो आपके पास आ जाएगा y इक्वल्स टू ई की पावर एक्स अपॉन टू, फिर यहाँ लिखा जाएगा sine x minus cos x और प्लस में वन बाई टू। ये आपका सॉल्यूशन, ये आपका आंसर आ चुका है। कुछ नहीं लिखा, देखो यहाँ सिर्फ क्या लिखा है कि यहाँ से जो c मिला है मेरे को, मैंने उसको इक्वेशन नंबर फोर के अंदर रख दिया, रखते ही मेरे पास क्या आ गई, जो मेरे को वक्र चाहिए था, जो मेरे को कर्व की इक्वेशन चाहिए थी, मेरे पास वो कर्व की इक्वेशन आ चुकी है, ठीक है ना। इस प्रकार से आप इस प्रश्न को हल करवा सकते हैं, इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि और आगे चला जाए किस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं। देखो ऐसे ऐसे प्रश्न आपको मिल रहे हैं।
तो इनमें देखो ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रश्न तो काफ़ी आसान ही है, है ना, काफ़ी बड़े हैं, थोड़े बड़े उस वजह से हो गए कि जो समाकलन है वो आपके क्या है भाई बड़े बड़े आ रहे हैं। समाकलन के लगभग देखो सारे मेथड है वो इन प्रश्नों में, इस प्रश्नावली में आपको देखने को मिलते हैं। कुल मिला के समाकलन की जो प्रैक्टिस है वो आप यहाँ इन प्रश्नों के साथ कर सकते हैं। तो और आगे चला जाए, आगे का जो प्रश्न दे रखा है कौन सा है, सिक्सटीन नंबर है, सोलह नंबर, वो भी सेम भाषायिक प्रश्न है। तो ऐसे काफ़ी सारे प्रश्न दे रखे हैं, एक दो मैं आपको और करवा देता हूँ, फिर बाकी आप खुद कर लेना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। सोलह प्रश्न में ये कह रहा है कि अवकल समीकरण आपको दे रखी है, x y d y upon d x equals to x plus two और ब्रैकेट में दे रखा है वाई प्लस टू के लिए बिंदु वन कॉमा माइनस वन से गुजरने वाले वक्र का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो इसकी इक्वेशन भी अपने को निकालनी है, तो इसको तो मैं मिटा देता हूँ, आगे लेते हैं सिक्सटीन वाला। तो बाकी जो शेष प्रश्न रह जाएंगे उनको आप करने का अभ्यास करें, आपसे नहीं हो रहा तो ज़रूर आप पूछें, मैं उनका सॉल्यूशन उपलब्ध करवा दूंगा आपको। बाकी उम्मीद है ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद ही कर लोगे आराम से, है ना, कोई ज़्यादा दिक्कत वाले प्रश्न नहीं है। ये दे रखा है x y, question number sixteen दे रखा है x y d y upon d x equals to y plus two है शायद, है ना, क्या दे रखा है x plus two y plus two, यहाँ दिया हुआ एक्स प्लस टू और वाई प्लस टू ये दे रखा है। और कंडीशन मतलब पॉइंट आपको क्या दिया हुआ है, पॉइंट में लिख देता हूँ जिससे ये जो अपना कर्व आएगा वक्र आएगा वो इस बिंदु से गुजरेगा, इस बिंदु से क्या पास आउट करवाना है, मतलब x की जगह क्या रखा जाएगा माइनस वन और y की जगह क्या रखा जाएगा पॉजिटिव वन, वन x की जगह तो पॉजिटिव वन है सॉरी, और y की जगह क्या नेगेटिव वन है, ये दे रखा है प्रश्न में। तो पहला काम वेरिएबल सेपरेट करवाएं, तो देखो y dy इधर ही है, ये ब्रैकेट उठा के आप इधर लाओगे बट्टे में आ जाएगा, इस साइड आपका x plus two पड़ा है, नीचे x आपका इधर चला जाएगा और क्या होगा dx चला जाएगा इधर। ऐसा करवाने के बाद क्या करवाएं, दोनों पक्षों का समाकलन आप करवाओगे। तो इधर आपने क्या लगाया, समाकलन का चिन्ह लगाया, क्या लिखा dy, इधर भी समाकलन के चिन्ह को लगाए dx लिखा। अब देखो इस साइड आ रहे हैं कैसे, दो की कमी आ रही है, ये y आ रहा है, यहाँ टू नहीं आ रहा। एक काम करें अपनी ओर से ना एडजस्टमेंट देखो करना जरूरी है। अभी नीचे देखा कि y प्लस टू आ रहा है, ऊपर सिर्फ y आ रहा है। एक काम करें आप एक बार तो दो को जोड़ दें, एक बार दो को घटा दें और इनमें अलग अलग डिवाइड करो, x upon x plus two upon x और क्या लिखा जाएगा dx। इसके भी देखो टुकड़े बनाओ, एक तो आपके पास आ जाएगा कि y प्लस टू है, इसको y प्लस टू से डिवाइड आप करवा दें, फिर माइनस का टू आपका पड़ा है, y प्लस में टू और क्या ले लिया जाए dy। अब यहाँ कुल मिला के क्या आएगा वन प्लस में टू अपॉन एक्स और dx। अब ये जितने पार्ट आ रहे हैं इनको अलग अलग करवा ले।
ये कैंसिल होके क्या आएगा वन, इसके साथ में क्या लिख दूँ डी वाई, फिर माइनस का टू कांस्टेंट है बाहर लिखा, ऊपर क्या लिखा वन, नीचे क्या रह गया वाई प्लस में टू और डी वाई। ऐसा ही सिस्टम यहाँ बनाए, one into d x plus में टू तो कांस्टेंट बाहर रखें, अंदर क्या रह गया वन अपॉन एक्स और डी एक्स, ताकि इनके जो समाकलन है वो आसानी से आपको उपलब्ध हो जाए। तो इनके समाकलन करवा लिया जाए। तो आप कैसे करोगे, वन का तो क्या होगा y माइनस में टू लिखा, नीचे वाले का अवकलन ऊपर मौजूद है तो ऊपर जो मैटर दे रखा है नीचे उसे क्या लिखें लॉग y प्लस में टू इक्वल्स टू, ये इंटीग्रेशन का साइन आ जाएगा, वन का आपके पास क्या आ जाएगा, वन का सीधे आप कर लें एक्स आ जाएगा प्लस में टू, वन अपॉन एक्स का क्या आएगा लॉग एक्स और प्लस में क्या आ जाएगा सी आ जाएगा। तो ये इतना मैटर आपके पास आ गया। अब ये आने के बाद में पॉइंट को पास आउट करवाना है किससे, गिवन सॉरी जो आपके पास इक्वेशन आ रखी है उसको गुजारना है। कहाँ से गुजारना है, दिए गए पॉइंट के जरिए। तो इसे आप समीकरण नंबर एक लगा सकते हैं। तो आप ये लिखें कि वक्र एक, वक्र एक किससे बिंदु वन कोमा माइनस वन से गुजरता है। करो first passing through point one and minus one. तो x की जगह क्या लिखा जाएगा वन, y की जगह क्या लिखा जाएगा माइनस वन। यहाँ पुट करेंगे, y की जगह माइनस वन, y की जगह क्या लिखा माइनस वन, फिर माइनस का टू लॉग ऑफ ये क्या हुआ माइनस का वन और plus two equals to x की जगह क्या लिखा जाएगा वन प्लस में टू लॉग वन और प्लस में सी। ये माइनस का वन लिखा, माइनस का टू इंटू ये सब ट्रैक होके क्या आएगा, ये सब ट्रैक होके क्या बनेगा log one equals to one plus में टू लॉग वन की वैल्यू क्या होती है zero plus c minus one minus में टू इंटू लॉग वन क्या हो गया जीरो, ये वन टू इंटू जीरो क्या आएगा जीरो। तो कुल मिला के ये आपके पास क्या आएगा माइनस वन, ये सारा जीरो, इधर रह गया वन प्लस सी, तो सी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा माइनस का टू आ जाएगा। क्या आएगा आपको माइनस का टू। ये सी की वैल्यू कहाँ रख दें, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख दें। तो समीकरण नंबर एक से फिर से क्या आया y माइनस में two log y plus two equals to x plus में टू लॉग एक्स और माइनस टू, ये आपका आंसर आ चुका है। अब इसमें आप एडजस्टमेंट करवाएं तो ठीक है, नहीं तो आप इतना ही रहने दें, आपका आंसर आ चुका है। एडजस्टमेंट तो देखो क्या होगा कि <clears throat> जैसे लॉग लॉग वाले मैटर है वो आप एक साइड लेके जा सकते हैं, जैसे x और माइनस टू एक्स को तो आप ले आओ इधर, ये लॉग वाला मैटर है उसको वहाँ ले जाए, है ना। तो लिखूँ क्या, चलो मैं लिख देता हूँ, ये y तो आपका पड़ा है, x यहाँ लाएंगे तो क्या आएगा माइनस एक्स, ये इधर लाएंगे प्लस का टू। अब देखो इधर क्या ये लॉग है ना, एक्स है, ये जो पावर है ना, ये सॉरी आगे जो टू लिखा हुआ लॉग की पावर में चला जाता है, ये उधर जाएगा तो देखो पॉजिटिव, ये जो टू है वो भी आप पावर में लिख सकते हैं, तो ये आएगा लॉग वाई प्लस में टू का स्क्वायर। फिर आगे वाली लाइन में क्या करेंगे कि ये जो log m plus log n है ना, इसको आप क्या लिख सकते हैं, देखो मैं यहाँ लिख देता हूँ, हालांकि आंसर आ चुका है कोई दिक्कत नहीं है, कि y minus x plus two equals to log x square multiply में क्या लिख सकते हैं, y प्लस टू का होल स्क्वायर। ये आंसर दे रखा होगा, है हो सकता है बुक के अंदर आपका ये आंसर मिलेगा। तो बाकी के <clears throat> प्रश्नों को आप करने का अभ्यास करें, है ना, प्रयास करें, आप आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए सबको thank you, thank you all of you.